honor killing के बहुत सारे मामले सामने आते हैं, लेकिन इस बार जो iran से आया वो थोड़ा अलग है। iran के फिल्म director babak khorramdin की उनके माता-पिता ने हत्या कर दी। खोरमदीन शादीशुदा नहीं थे और उनके माता-पिता लगातार उन पर शादी करने का दबाव डाल रहे थे, लेकिन खोरमदीन के शादी से इनकार करने पर उनके माता-पिता उनसे इतने नाराज हो गए कि उनकी हत्या कर दी। इसके बाद शव को कई टुकड़ों में काटा। ये एक 47 इयर्स के फिल्म मेकर थे। इनकी डेड बॉडी वेस्ट तेहरान के एक बातन शहर में कचरे के थैले में और सूटकेस में इनके टुकड़े मिले। तेहरान क्रिमिनल कोर्ट के प्रमुख मोहम्मद शहरियारी ने कहा कि खोरमदीन के पिता ने हत्या की बात कबूल कर ली है। पिता ने यह कहा कि उसने अपने बेटे को पहले एनेस्थीसिया का इंजेक्शन दिया, फिर अपने बेटे को चाकू मारकर उसे मौत के घाट उतार दिया। इसके बाद उसके शरीर को टुकड़ों में काटकर फेंक दिया। इस बयान के बाद माता-पिता को हिरासत में ले लिया है और आगे की जांच शुरू हो गई है। इस घटना से आसपास के इलाकों में सब डरे हुए हैं। लोकल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पिता ने कहा कि मेरा बेटा अविवाहित था, वो हमें लगातार परेशान कर रहा था, हमारा जीवन दांव पर लगा हुआ था, हम एक दिन के लिए भी सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे थे। वो हमें इतने ताने देता था और वो जो चाहता था वो करता था। उसकी माँ ने और मैंने फैसला किया अब हमें उससे छुटकारा पाने की ज़रूरत है। पिता ने आगे कहा कि हम अपनी प्रतिष्ठा को और नहीं खोना चाहते थे। एक पत्रकार गोलनार मोतेवल्ली के इस ट्वीट के मुताबिक माता-पिता ने अपने बेटी और दामाद की भी हत्या कर दी थी। और यहाँ तक कि पिता का ये भी कहना है कि उसे इन हत्याओं का कोई पछतावा नहीं है।